नमस्कार आजकर एक मामला सुर्खियों में चाया हुआ है कि किस तरह से दस साल पहले हिंदी फिल्मों की अक्टर नाना पाटेकर ने हिंदी फिल्मों की अक्टर तनुश्री दत्ता के साथ सेक्ष्वल हरेस्मेंट किया था वर्क प्लेस पर सिनेमा के सेट पर एक ऐसा उन्होंने काम किया था जिसे तनुश्री दत्ता ने इतराज जाहिर किया था उस वक्ट भी और उसको लेकर फिर MNS के लोग आए कथित रूप से जो एलेगेशन है उसका वीडियो भी सामने आया कि कैसे MNS के लोग तनुश्री दत्ता की गाड़ी पर तोड़ फोड़ कर रहे हैं तनुश्री दत्ता ने उस वक्त F.I.R. दर्श कराई थी लेकिन वो किसी ने साथ नहीं दिया अब भी तक जो बॉलिवूड के महान लोग हैं जो ब्रैंड अम्बैसडर बनते हैं राज्यों के भी जो हमें स्वच्चता का संदेश देते हैं वो चुप हैं वो तमाम बड़े-बड़े लोग चुप हैं क्योंकि हमारे हां इस तरह का चरित्र ही नहीं है इन लोगों का इन बड़े बॉलिवूड के अक्टरों का कि वो स्टैंड ले पाएं पोजिशन ले पाएं किसी खास विशे पर किसी खास इशू पर यह हॉलिवूड नहीं है जहां लोग बोलते हैं यह बॉलिवूड है यह चवणनी अठनी वाल लोग ही हैं सिर्फ बहराल तनुश्री रत्ता की शिकायत के बाद और मामला आगे बड पीरे नंगी तस्वीरें उनको भेजता था और सेक्शल फेवर्स मांगता था और किस तरह से सेक्शल हैरस्टमेंट करता था फिर अब वत्रकारों की तरफ से भी यह सब शुरू हुआ है कहने का मतलब है कि पूरी दुनिया में एक ऐसा आंदोलन चल रहा है हमारे कॉलेज क को तागत मिली आवाज मिली अब यह बात बहुत आगे बढ़ चुकी है कोई भी सेहने को तयार नहीं है लड़की कि उसके साथ सेक्शल हरस्मेंट की जाए सेक्शल हरस्मेंट क्या है मैं बताना चाहता हूं लोगों को दरसल जानकारी नहीं है जानकारी क्यों नहीं है यह में आपको बताऊंगा sexual harassment एक हमारे हैं विशाखा guidelines यह आप ध्यान से सुने इस बात को यह लड़कियां भी सुने और भी सुने आदमी भी सुने और नौजवान भी सुने जो नौकरी करने जाते हैं अपने अपने दफ्तरों में विशाखा guidelines क्या है विशाखा guidelines दरसल एक एक केस वह था विशाखा and others versus state of Rajasthan और उसमें यह था कि जो औरतों के हुकूक है वो क्या है जहां पर वो काम करती हैं कि उनसे किस तरह से बात की जाए विशाखा guidelines के मुताबिक उसमें क्या-क्या है Unwelcome Sexually Determined Behavior एक ऐसा बरताव जिसमें sex को लेकर कोई संकेत हो, सलाह हो और जो लड़की नहीं चाहती लेकिन फिर भी आदमी कर रहा हो या लड़का कर रहा हो Physical contact and advances जान बूच कर छू देना या advances बने क्या कहें जैसे इंटरनेट पर प्रपोजल भेजना किसी को कुछ भी करना या वैसे मतलब उस तरह की रूची दिखाना जिसमें लड़की इंटरसेड नहीं है वो काम करने या घर जाना चाहती है लेकिन हमारे हैं तो हिंदी फिल्म पर आशा पारिक को छेडेंगे नहीं वो हीरो कहां के हुए तो ये values जो हैं ये हम लड़कों ने बच्पन से ही imbibe करी हैं ठीक है हमारी माताएं जो रही है वो शुरू से ही दबी हुई हुई रही है और जैसे मुलायम सिंग यादव ने कहा था लड़के हैं गलती हो जाती है रेप को लेकर का था बलातकार को लेकर ये जो sense of entitlement है ना जो कि आदमी चाहे जो मर्जी करें ये हम में कूट-कूट कर भरी हुई है जिसका जवाब हम ही कोई मिल रहा है नाना पार्टेकर को मिल रहा है इस उत्सव को मिल रहा है और लोगों को मिल रहा है बहराल किजम के मतलब वो संकेत हों शोइंग पॉनोग्रफी जान बूच कर पॉनोग्रफी कहते हैं जिसे कुछ लोग इसे एरोटिका भी कहते हैं वो दिखाना जब कोई देखना ना चाहता हो और उसके अलावा कोई ऐसा फिजिकल जश्मानी या मौखिक या कोई और ऐसा व्यव यह सुप्रीम कोट की तरफ से मैंडेटिड है कि यह सुप्राइयर जो है जो एम्प्लॉइर करता है नौकरी देता है यह उसकी जिम्मेदारी है कि जो वहाँ पर काम करते हैं उसके जगा पर, उसके दफ्तर में, उसकी फैक्टरी में, कहीं पर भी उसके शोरूम में काम करते हैं, इस तरहें की चीजें ना होने दे, बिल्कुल ना होने दे, और सब को मालम हो कि प्रोसीजर्स क्या हैं, ऐसी हरकत जब हो, तो उसको या तो करने के या उसको सेटिल करने के या फिर कानूनी कारवाई करने के यह जो मालिक है जो नौकर रखता है मालिक नौकर अभी भी लफ से इस्तमाल होते हैं एंप्लॉयर जो एंप्लॉयर रखता है यह उसका फर्ज बनता है उसके अलावा विशाखा गैडलाइन्स का ये है कि हर जो शक्स नौकरी देता है जो मालिक है वो अपने ही दफ्तर में कमेटी बनाएगा ताकि अगर किसी लड़की के साथ कोई इस तरह की छेड़ा खानी होती तो उस कमेटी में जा सके शिकायत कर सके उस कमेटी में आधी या आधी से जादा औरते हों और ये अब एंप्लॉई एंप्लॉयर जो है उसकी जिम्मेदारी ये विशाका गाइडलाइन्स कि हर दफ्तर में इस तरह की कमेटी होनी चाहिए आप चेक कीजिए जहां आप काम करती है या करते हैं वहां पर ऐसी कमेटी है जहां आप अपनी शिकायत लेकर जा सकें दरश a sexual nature or any other behavior of a sexual nature that might reasonably expected or be perceived to cause offense or humiliation to others बरहाल ये United Nations की guidelines है जो लोगं को मालूम ही नहीं कि इस तरह की guidelines है और हर दफ्तर के लिए जरूरी है और एक बात और जरूरी है हर दफ्तर के लिए कि वक्त वक्त पर वैसी वर्क्शॉप कंड़क्ट करें एक्सपर्ट को बुलाकर अपने सारे एंप्लॉईस को जैसे हम लोग दवायर में करते हैं करुणा नंदी वकील हैं आखरी वक्शॉप उन्होंने कंड़क्ट करी कि सबको समझाया जाए कि आपके ह हुकुक क्या है वक्ट प्लेस पर सेक्शल हैरिस्मेंट कौन-कौन सी होती है क्या होती है ताकि जो जो नए लोग उनको भी मालूम हो दरसल हमारी दिक्कत यह हैं अब मैं आपको अपने दिक्कत बताओं कि मेरी उमर के लोग तो हम बहुत बड़े हो गए हैं मैं 65 साल का हू हैं एक सीरह तक पहुंच गए हैं अब दूसरे सीरह तक पहुंचता है हम पेट्रियाकी पेट्री सत्तात्मक सत्ता और फेमिनिजम उसके कस्प पर हैं 40 से उपर के लोग बच्पन से हमारी ट्रेनिंग यह है कि अपनी बेहन अपनी मां अपने घर के किसी भी परिवार की कर देंगे ले देकर हमारी कंडिशनिंग यह नहीं है कि लड़के जो होते हैं वो तो बने ही इंप्रेस करने के लिए है ahead इन अज पर त्व पर हमार्ड तों की स्तिति स्वीकार उन लड़कियों के सामने क्या रास्ता है क्या उनको भी यह सब मालूम है हमारी दिक्कत यही है कि हमारी माएं हमें उस धनके संसकार नहीं दे पाई क्योंकि हम पित्री सत्तात्मक्त पेट्रियाकल सुसाइटी में बड़े हुए थे जहां पर हम प्रोटेक्टर भी हैं हम तो अच्छा है यह संदेश उन गटर से निकले ट्रोल्स के लिए भी है जो किसी भी कारिक्रम पर या किसी भी सोशल मीडिया पर मां और बहन की गाली देते हैं अब बताई इसमें मां कहां से आ गई किसकी बहन कहां से आ गई लेकिन ट्रेनिंग ऐसी मिली है गाली ही देना क्मा उते ज़ masa सउन अभ्य और सब्सक्राइब कर उर्चोन अबभाने तक एक आसा दॉर था हिंदूस्तान का जब एक सूपर में नीचे जा रहा था राजीव गांधी मिस्ट लीन और एक सूपर मैं उपर आरहा था मसीह वीपि सिंग मिस्टर उनस्ट उस से पहले कि सूप पर वूमन ने कह रहा हूं, सूपरमैन कह रहा हूं, बहराल फिर सूपरमैन का सिलसला चलता रहा, उसके बाद वीपी सिंग के बाद सूपरमैन जो चंदर शेखर, आएके गुजराल, देवे कोड़ा, इनकी बात नहीं करूं, इनको टाइम नहीं मिला, फिर लौपुरुष आ जो सूपरमैन नहीं थे, उन्होंने टीम बनाई, टीम बनाकर काम किया, पीविनर से मराओ, और डॉक्टर मनमोहन से, खैर, जिस बात का मैं जिक्र करना चाहता हूं, कि सन 87 से लेकर, और सन 90 तक, माहौल में एक नारा बड़ा मशूर हुआ था, गली-गली में शोर है, राज कीचड, प्रधान मंतरी पर लग रहा है, प्रधान सेवक पर लग रहा है, आजकल ये नारा चल रहा है, कि मेरा पी-एम चोर है, लोग अपने हाथों पे लिखवा रहे हैं, राहूल गान्दी तो कहे चुके हैं, नाम लेकर कहे चुके हैं, प्रधान सेवक का, कि वो चोर है कॉंग्रिस की प्रवक्ता दिवयस्पन्ना ने भी यही बात करी उन पर F.I.R. धर्ज हो गई रहू लगाने के खिलाफ नहीं कोई अब यह कीचर ऐसा है जो किसी पर भी लगाया जा सकता है Mr. Clean बंद कराय थे राजीव गांधी उन पर लग गया यह कीचर प्रदान से वक्ता कहना है ना खाऊंगा ना खाने दूँगा उन पर लग गया कीचर एनके जान पिचान के अपने ही लोगं चाहे वो मेहुल चॉक्सी हों नीरव मोदी हों चाहिए वो क्या विजे मालिया हूँ या एक यो नए जुआए हैं क्या नामन का जतिन संदेश दरा मेरे खाल यही नाम है वो भी कटलिये हैं हजारो करोड लेकर बहराल अब ये कीचर डिन पर चिपकता जा रहा है रफाल का किस्सा ये है कि रफाल नाम का जहाज हमें चाहिए डॉक्टर मनवोन सिंग के वकट पर डील हुई थी हुई नहीं थी होने वाली थी सारी प्रोसीजर पूरे कर लिए गए थे हमारी एर फोर्स ने सब जहाजों को परखा था उसके बाद रफाल को चुना था और 126 रफाल आने थे और 18 फ्लाइवे कंडिशन में आने थे 560 करोड का एक रफाल होना था प्रधान से वक मोदी जब फ्रांस गए तो उन्हें वो डील कैंसल कर दी और 36 रफाल की डील कर दी कि फ्लाइवे सिटुएशन में आजेंगे क्योंकि देश को खत्रा है आज जो तीन साल हो गया है वो फ्लाइवे कंडिशन में नहीं आए है जो पांसो साथ का जहाज था करोड का जहाज था वो करीब 1760 करोड का जहाज हो चुका है कीमत क्यों बड़ी है पैडिंग कहां हुई यह नहीं बताया जा रहा है पहले हिंदुस्तान अर्टिकल्स को उसमें शामिल होना था अब अनिलंबानी की कंपनी जिसे एक पुर्जा बनाने का भी तरजुर्बा नहीं है उसको वो कॉंट्रैक्ट दिलवा दिया गया है ऑफसेट कॉंट्रैक्ट तो इसी को लेकर जो ख लिकायद दर्ज किया है कि वो एफाइयार दर्ज करें और जांच करें कि ऐसी बाते तमाम बाते क्यों हुए हैं बहराल जो कीचर उसक्त उचाला गया था वह आज इन पर ही वापिस आ रहा है प्लेयर्स वहीं है आरुन शौरी तब राजीव गाने के खिलाफ इन एक्स्प का चोर कहना किसी को हां गली-गली में शौर है अच्छा प्रधान मंतरी मनमोन सिंग तक को चोर काये बीजेपी वालों ने पार्लेमेंट में जाकर तो चोर कहना आज किसी ने सुना है कांग्रेसी ने ने आरसेस वालों को कुत्ता तक कहा है अब यह जो हमारा विमर्ष का स् लिगड़ेगा आपने बहुत चुन कर बहुत सोच कर फैसला करना है कि ऐसे लोगों को वोट बिलकुल नहीं देना जो इतने खुबसूरत देश को बिगार कर रख दिया हो जिनके लिए राजनीती में आने का मतलब यही हो कि 54 इदर से चोरी कर लो अठनी उदर से चोरी कर जरा सोचिए आज जो शिकायत गई है CBI की ये भी देखना होगा क्या CBI प्रधान सेवक की जाच करती है प्रधान सेवक और मनोहर पारिकर डिफेंस पिनिस्टर है इन दोनों के खिलाफ जाच करती है ये देखना होगा नमस्कार आप देख रहे थे जनगन मन की बाद हमारी आप से एक बार फिर इलतिजा है कि आप यूट्यूब पर जाएं और हमारा जो यूट्यूब चैनल है दवायर न्यूज उसको सब्सक्राइब करें और साथ में जो छोटी जी घंटी बनी हुई है उसको दबा दें ताकि जब भ बुदवार वीरवार शुकर बार